The strongest muscle in our body is the tongue. जी हां दोस्तो, हमारी बोडी की सबसे strongest muscle हमारी tongue यानि जीव को बताया गया है. 2. आंट्स टेक रेश्ट अराउंड 8 मिनिट्स in 12 हार्स. अब friends मैं आपसे पूछूँ कि अगर एक GT कितनी तेर रेश्ट करती होगी तो आप क्या कहेंगे well मैं बताता हूँ कि एक GT 12 गंटों में केवल 8 मिनिट ही रेश्ट करती है यानि 20 गंटों में केवल 16 मिनिट रेश्ट करती है नमबर थ्री अगर मैं आपसे पूछू कि पूरी ही इंगलीश का सबसे छोटा कम्प्लीट सेंटेंस क्या है तो आप क्या कहेंगे well पूरी ही इंगलीश का सबसे छोटा कम्प्लीट सेंटेंस आई एम है आई एम नमबर फाइज देर अनली टू वर्ट इन दा इंगलीश लेंग्वेज देट हेव ओल फाइब वोवेल्स इंगलीश लेंग्वेज में एसे दो ही वर्ट है जिसमें वह विल्स तो है लेकिन एक ओडर में है एई आई और यू इस ओडर में है वो दो वर्ट है एपस्टेमियस एंड फेज़ेटियस अब फ्रेंट्स अगर हम कॉंटिनेंट्स के नाम की बात करें तो कॉंटिनेंट्स के नाम जिस लेटर से स्टार्ट हो रहे है वो उसी लेटर से खतम भी हो रहे है फोर एक्जामपल एसिया एसिया की बात करें तो एसिया एसे स्टार्ट हो रहा है एसे भी खतम हो रहा है औ और अमेरिका एसे स्टार्ट हो रहा है एसे भी खतम हो रहा है और इसमें नोर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका ये एक्सेप्शन है Mostly continents के नाम एसे स्टार्ट और एसे ही खतम हो रहे है Number 7 Human blink twice as much as man जी हाँ friends जितनी देर में एक आदमी एक man अपनी आग को blink करता है जपकाता है उतनी ही देर में एक human एक महिला अपनी आग को दो बार blink कर लेती है Number 8 It is physically impossible for pigs to look into the sky Pigs की body ही एसी बनाई गई है कि वो चहा कर भी इसकाय में नहीं देख सकते चाहे वो बेटे-बेटे या फिर खड़े-खड़े कैसे भी इसकाय में नहीं देख सकते Number 9 A snail can sleep for 3 years अगर मैं आपसे पुछूं कि आप कितने देर तक सो सकते हो तो आप क्या कहेंगे आप 5 गंटे, 9 गंटे, 10 गंटे, 12 गंटे, एक दिन हो सकता है, दो दिन भी सो सकते हो But snail, snail की बात करें तो snail 3 सालों तक सो सकती है 3 सालों तक सो सकती है एक snail, यह एक जानवर है Number 10 The sentence, the quick brown fox jumps over the lazy dog, uses every letter in the English language Friends, English language का यह sentence है, the quick brown fox jumps over the lazy dog, यह English alpha fat के A से लेके Z तक सारे letters को कवर करता है अब friends, आज के fact के बंडार के एपिसोड में बस इतना ही, आशा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like, share, comment जरूर करें और most important channel को subscribe करके bell icon को press जलू कर लीजिएगा, तो मिलते हैं next studio में तब तक के लिए, खुश रहिए, खुश यह बाटते रहिए, thank you